हे एवरीवन, कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं हूँ रूपा, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पे, जहाँ मैं आपके साथ शेयर करती हूँ घर से रिलेटेड चीज़ें, organisation tips, आइडियाज़ एंड मेरी lifestyle भी। जब हमारी शादी हुई ना आज से साढ़े चार साल पहले, तब ये हमारे घर का फर्स्ट फ्लोर बिल्कुल खाली था और बिल्कुल जैसे नए घर बन करके रहते हैं ना खाली, वैसे ही बहुत पहले ही बन गया था, लेकिन कोई रहता नहीं था ऊपर, सारे लोग नीचे ही रहते थे क्योंकि कम फैमिली मेम्बर्स हैं तो नीचे ही सब लोग रहते थे। और हमारी जब शादी हुई तो मेरा बेडरूम ऊपर था, तो धीरे धीरे फिर हमने शिफ्ट किया। हम अभी भी जॉइंट फैमिली में ही रहते हैं। सो, ऊपर वाले फ्लोर को तो पूरा ही मैंने अपने अकॉर्डिंगली ही ऑर्गेनाइज़ किया है और अभी भी कर रही हूँ धीरे धीरे। एक बारी तो सारी चीज़ें नहीं होती है ना, तो धीरे धीरे कर रही हूँ और आपके साथ शेयर भी कर रही हूँ अपने वीडियोस के थ्रू। तो मेरी ये जर्नी आप लोगों को कैसी लगती है, मेरे वीडियोस आप लोगों को पसंद आते हैं तो प्लीज़ Subscribe ज़रूर कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा, थोड़ा motivate मुझे कर सकते हैं अपने एक लाइक से, और बेल आइकन को ज़रूर हिट कीजिएगा ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले। और यहाँ पे मैंने देखा कि जो मेरे प्लांट थे, जो मैंने मीशो से ऑर्डर किए थे लाइव प्लांट, उनमें नए पत्ते आ रहे थे और वो देख करके मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। जब भी हम घर को अपने ऑर्गेनाइज़ करने के बारे में सोचते हैं ना, या फिर डिक्लटर करने के बारे में सोचते हैं, तो एक दिन में हमें एक कॉर्नर डिसाइड कर लेना चाहिए कि हाँ आज मुझे इस कॉर्नर को क्लीन करना है या फिर ऑर्गेनाइज़ करना है। और हमारे घर का फ्रिज एक ऐसा जगह होता है जहाँ पे हम बहुत सारी चीज़ें रखते हैं। जब भी हम बाहर से घर आते हैं ना, जो भी चीज़ें हमारे हाथ में होती है, छोटी-छोटी चीज़ें या फिर चाबी होती है, वो हमारे ऑटोमेटिक फ्रिज के ऊपर चला जाता है हाथ और हम वहीं पे रख देते हैं। तो ये हमारा आदत सा हो जाता है और बहुत सारे लोग मुझसे ये रिलेट करेंगे कि फ्रिज के ऊपर वाला जो एरिया होता है ना, हमारा सबसे आ, सामान रखने वाला फेवरेट प्लेस होता है। तो आज मुझे उसी को ऑर्गेनाइज़ करना था और I hope आप लोग को अच्छा लगेगा ये आइडिया जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। कुछ organisation tips भी है जो इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे। सो, फ्रिज का जो कवर था वो मैंने पहले ही धुलवा लिया था, तो आज इसको मुझे लगाना था और साथ ही साथ जो भी बेकार चीज़ें पड़ी हुई थी ना फ्रिज के ऊपर, उनको हटाना था और चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करके रखना था। तो चलो फटाफट से आप लोग को दिखाती हूँ कि मैंने कौन सा organiser बनाया है चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए। सो, मेरे पास एक ये पार्सल बॉक्स था जो मुझे मीशो के प्रोडक्ट से रिसीव हुआ था और मुझे इस काम के लिए ये परफेक्ट लगा, तो इसको ही मैं आज यूज़ करूँगी। एक DIY organiser बनाऊँगी इससे।
अगर आप इन्वेस्ट कर सकते हो ना एक वॉलपेपर में तो आप ज़रूर करना। अगर आप भी पसंद करते हो डीआईवाई चीज़ें बनाना, इस तरीके का organiser बनाना, तो एक वॉलपेपर आप रख सकते हो, वो आपको बहुत काम आएगा। तो ये इस तरीके का एक वॉलपेपर मेरे पास था जिसको मैं यूज़ करूँगी इसको कवर करने के लिए, और बहुत इजीली ये चिपक जाते हैं, आपको ग्लू गन या फिर फेविकॉल की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। तो ये जो वॉलपेपर था मेरे पास, ये मैंने मीशो से ही ऑर्डर किया था। तो बहुत ही जल्दी मेरा एक organiser बन के रेडी हो गया है। सो फ्रेंड्स, ये कैसा लगा आप लोगों को मुझे ज़रूर बताना Comment में, है ना। परफेक्ट organiser, कुछ भी चीज़ें आप इसके अंदर रख दो वो दिखेंगी नहीं। आ, कुछ भी मिसलेनियस चीज़ें आप इसके अंदर रख सकते हो, बिल्कुल कवर रहेंगी, बिल्कुल नहीं होंगी। तो अब मेरा सारा सामान जो है, जो भी चीज़ें मैं रखती थी अपने फ्रिज के ऊपर बस ऐसे ही पड़े रहते थे, उनका काम नहीं था, उनको मैंने इस तरीके से इस organiser में अच्छे से रख दिया है और ये बिल्कुल भी दिखेंगी नहीं लोगों को और ये देखने में काफ़ी अच्छा भी लगेगा। तो चलो अच्छे से चीज़ों को फिर से ऑर्गेनाइज़ कर लेंगे। हाँ, एक मैंने डब्बा रखा है फ्रिज के ऊपर, उसको खाली करके, ताकि कुछ भी चीज़ अगर और आएंगी जो मुझे रखनी होंगी फ्रिज के ऊपर तो मैं उसके अंदर रख सकती हूँ। Then बाद में मैं एक organiser बना के फिर से उनको सेट कर सकती हूँ। चाबियों को हैंग करने के लिए अभी मेरे पास की हैंगर नहीं था, तो मैंने यहाँ पे छोटा सा एक organiser था मेरे पास जो मैंने खुद से ही बनाया था, उसको मैंने फ्रिज के ऊपर रखा है अभी फ़िलहाल के लिए चाबियों को रखने के लिए। और फ्रिज को क्लीन करने के लिए या फिर ग्लास को क्लीन करने के लिए हमें सॉफ्ट कपड़े चाहिए होते हैं और इसके लिए सबसे बेस्ट मुझे लगता है बच्चों के जो सॉफ्ट हैंकीज़ होते हैं ना, उनका यूज़ मैं करती हूँ जब वो पुराने हो जाते हैं। वो बहुत अच्छे से क्लीन करते हैं क्योंकि वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं। और मुझे कुछ नोटबुक चाहिए होते हैं अपने फ्रिज के ऊपर क्योंकि बार बार कुछ लिखना पड़ता है, राशन की लिस्ट बनाने होते हैं या फिर एज अ कंटेंट क्रिएटर कुछ कुछ चीज़ें नोट करते रहना पड़ता है। सो यहाँ पे मैंने फ्रिज के पॉकेट में ही इनको रखा हुआ है ताकि ताकि मुझे ज़्यादा ढूंढना ना पड़े, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे ही इनको रखा हुआ है, एकदम आंखों के सामने ही रहेंगे और जब भी ज़रूरत होगी तो मैं उनका यूज़ कर सकती हूँ। तो ये रहा मेरे फ्रिज के ऊपर का एक ओवरलुक। आप लोगों को कैसा लगा Comment में ज़रूर बताना और कितने बढ़िया सी ऑर्गेनाइज हो गया है ना, कितना सिंपल और कितना सुंदर लग रहा है। सो, आज शाम में हमें थोड़ा सा मार्केट निकलना था और इतनी ज़्यादा ठंड थी ना कि मैंने कपड़े ही चेंज नहीं किए, जो मैंने पहना था घर पे वही मैं पहन के निकल गई। और ये देखो हमारे खूंटी का लुक कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। 21 जनवरी का ये वीडियो है और ऑलमोस्ट तैयारी हो गई थी, फिर भी बहुत सारी चीज़ें बची हुई थी और पूरा माहौल बना हुआ था राम जी के welcome के लिए और मैं अपने आप को बिल्कुल रोक नहीं पाई वीडियो शूट करने से। जब भी हम मार्केट जाते हैं ना, थोड़ी बहुत शॉपिंग तो हो ही जाती है, तो थोड़ी बहुत शॉपिंग करी हमने, फिर घर लौट गए। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगी।
जिस दिन के इंतज़ार में 500 साल बिता दिए हमने, आखिरकार वो दिन आ गया था। आज है 22 जनवरी 2024 जब मैं ये वीडियो शूट कर रही थी और आज के लिए तैयारी कर रही थी। कितना ज़्यादा प्राउड मोमेंट है ये हमारे लिए। बातों में ये चीज़ें बयान नहीं कर सकते हम कि हमारे लिए कितना बड़ा दिन है आज का। तो हमारे प्रभु श्री राम घर लौट रहे हैं, अयोध्या लौट रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें जब हम बोलते भी हैं ना तो अपने आप इतनी पॉजिटिव वाइब आ जाती है, इतनी स्ट्रॉन्ग फील, इतने एनर्जाइज हो जाते हैं हम अंदर से। सो, उसी की तैयारी में आज हम सब हिंदुस्तानी जुड़े हुए हैं। राम जी के वेलकम के लिए हम तैयारी कर रहे हैं। कितने सारी तैयारियां करेंगे ना हम। दिन में मनेंगी रामनवमी और रात में होगा दिवाली। तो आप लोगों ने बहुत अच्छे से एंजॉय किया होगा इस दिन को। तो इस वीडियो में आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि हमने कैसे एंजॉय किया, इस दिन को कैसे स्पेशल बनाया गया हमारे यहाँ। तो इस दिन को हमेशा इसी इसी तरीके से याद भी किया जाएगा और हमेशा इस तरीके से सेलिब्रेट भी किया जाएगा, क्योंकि हम हिंदुस्तानी के लिए, हम सनातनियों के लिए ये बहुत बड़ा दिन है। आई होप आप लोगों ने बहुत एंजॉय किया होगा, बहुत धूमधाम से मनाई होगी दिवाली, बहुत धूमधाम से एंजॉय किया होगा इस दिन को। सो, ये थी छोटी सी वीडियो हमारे यहाँ की। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। सो, मिलती हूँ एक और इंटरेस्टिंग ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care and thank for watching.